और ये दिखाने के लिए अभी फिलहाल उनका घर को ढा गया। हम ही कोर्ट हैं, हम ही सरकार हैं, हम ही मुख्यमंत्री हैं, तो ये बिल्कुल तानाशाही रवैया है। मोदी जी ये चाहेंगे लोगों को आक्रोश को दबाने के लिए भाजपा के मनमाना है, जो हम जो चाहेंगे। यहाँ जो है कानून नाम का कोई चीज नहीं बच गया यूपी में।
नमस्कार, मैं इम्तियाज़ अहमद और इस वक्त हम मौजूद हैं दरभंगा शहर में। हम इस वक्त एक ग्रामीण साइड के इलाके में हैं और कुछ लोग हैं हमारे साथ, हम उनसे बात करेंगे कि अभी हालिया यूपी के अंदर विकास दुबे नाम के गैंगस्टर ने जिस तरीक़ा से हमारे देश के 8 पुलिस जवानों को शहीद कर दिया और उन्हें जो है बेदर्दी से मार दिया, उसके ऊपर यहाँ की जनता आखिर क्या कहना चाहती है, हम इस संबंध में बात करेंगे। तो आइए, कुछ लोग हैं उनसे बात करते हैं। ताज़ा जो स्थिति है यूपी के अंदर, यूपी में एक बहुत बड़ा जो है गैंगस्टर विकास दुबे 8 पुलिस जवानों की हत्या कर देता है। क्या आप लोग क्या सोचते हैं, ये कैसे संभव हो सकता है और इसके पीछे क्या दिखता है आप लोगों को?
ये तो सरेआम आया है जो यूपी सरकार के बहुत दरोगा, बड़े बड़े अफसर, दरोगा, इंस्पेक्टर, डीएसपी रैंक के आदमी जो है विकास दुबे से कनेक्शन था, और उन तमाम लोगों को अगर मोबाइल डिलीट लेके अगर मोबाइल का जो है ये कराया जाए तो बहुत सारे, बहुत बड़ा गैंग है, ये सत्ता से जुड़ा हुआ मामला है। ये बिल्कुल इसका तार जो है जोगी से डायरेक्ट है। जोगी जो है अभी फिलहाल जो है मैंने अपने ये बचाने के लिए मैंने उनके घर को ढहा गया है। मैं इसको भी मान लीजिए अच्छा नहीं मानता हूँ। जो मुजरिम है वो उसको पकड़ना चाहिए, पकड़ के कानून के द्वारा जो कोर्ट के द्वारा निर्णय होगा उसके तहत घर ढहा अगर जाता तो अच्छी बात था। ये तो बिल्कुल भाजपा के मनमाना है, जो हम जो चाहेंगे। यहाँ जो है कानून नाम का कोई चीज़ नहीं बच गया यूपी में। जोगी जी जो चाहेंगे, मोदी जी जो चाहेंगे, लोगों को आक्रोश को दबाने के लिए माने कोर्ट नहीं करेगा, लेकिन हम ही कोर्ट हैं, हम ही सरकार हैं, हम ही मुख्यमंत्री हैं, तो ये बिल्कुल तानाशाही रवैया है।
क्या लगता है ये जो गैंगस्टर विकास दुबे जो है, क्या इसको वहाँ पे जो अभी मौजूदा सरकार है, योगी जी की सरकार है, बीजेपी की सरकार है, आप लोगों को क्या लगता है क्या उस सरकार का कुछ संरक्षण प्राप्त दिखता है क्या?
पूरा सरकार के संरक्षण है, पूरा जो है अफसर से लेके मान लीजिए बड़े बड़े अफसर तक, और पूरा जो है जोगी के माने आशीर्वाद है। और ये दिखाने के लिए अभी फिलहाल उनका घर को ढा गया।
चलिए, तो ये एक इनका कहना था कि जो यूपी के अंदर जो घटना घटी, विकास दुबे गैंगस्टर नाम के व्यक्ति के द्वारा 8 पुलिस जवानों को शहीद किया गया, इसमें किस तरह से राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है, इनका ऐसा कहना है। कुछ और लोग हैं, उनसे बात करते हैं। आप बताइए सर, कि जिस तरह से गरीबों को लेकर के सरकार बड़े बड़े घोषणा होते हैं उसकी तरफ से की जाती है, क्या गरीबों को कुछ मिल पा रहा है कि नहीं?
ऐसा ही तो जो है मोदी जी भी और ये नीतीश कुमार जी दोनों आदमी को देख रहे हैं, बार बार जो है सिर्फ कागज पर जो है घोड़ा दौड़ाने का काम किया, बड़े बड़े घोषणा करने की काम किया। हम गरीबों सब के बीच जो है से अभी तक ये महामारी जो कोरोना की है, जिसमें घोषणा कर रहे हैं साबुन देंगे, मांस देंगे, अभी तक जो है से पंचायत में हम देख रहे हैं, जब हम लोगों को नहीं मिला तो लगता है कि पूरे जिला में नहीं मिला किसी गरीब को। इस पर भी तो जांच होनी चाहिए। जल नल योजना जो कहती है ये नीतीश कुमार जी, बड़े पैमाने पर जो है से चलाए हैं, गांव घर में शौचालय है, प्रधानमंत्री आवास योजना जो चला है, इस सब पर जो है से देखिए यहाँ जो है से पूरे के पूरे जो है घोटाला हो रहा है। जल नल योजना जो है से पंचायत में कहीं लगा ही नहीं, और लगा तो चला ही नहीं, और जहाँ कुछ चला भी वहाँ देख रहे हैं कि रोड पर जो है से नाला के बगैर पूरे रोड का जो है से और कचरा बना दिया। पहले नाला होना चाहिए, उसका बाद जल नल योजना जो है से चलाया, उसमें जो है पानी जो है निकासी होता। तो ये सब जो है से फोक्सबाजी है।
क्या लगता है अभी इस बार विधानसभा चुनाव होने वाला है इसी साल, क्या लगता है ये सरकार रहनी चाहिए या इसको बदलने की ज़रूरत है?
ये तो जनता जो है से इस बार जो है उनको जो है से झोरिया झंटी जो है समेट के जो है भेज ही देगा। जैसे आवाज़ दे रहे हैं विकास पुत्र नीतीश कुमार, ये जो दिए थे बड़ी बुलंद से, लेकिन ये सब जो है से जनता के जो है से धोखाधड़ी दिया है, सब जनता को धोखा दिया है। ये कोरोना में देखिए 5 किलो अनाजों पर जो है से चर्च जो हुआ है, यह चर्च जो है से ही रह गया। बहुत ऐसी व्यक्ति है जिसकी राशन कार्ड नहीं था, तो कहा जो रिलीफ के रूप में 5 किलो जो है बढ़ा के दिया जाएगा, वो भी जो है से वंचित हो गया। जिसको राशन कार्ड मिल गया उसको कहता है जो अभी मिलेगा ही नहीं आपका राशन कार्ड।
अच्छा ये बताइए, चलिए ये सब तो समस्याएं हैं ही, ये बताइए कि अभी जो देश की ताज़ा स्थिति है, कोरोना काल चल रहा है, उस पर से चीन के द्वारा हमारे देश के ऊपर लगातार हमले हुए, हमारे फौजी भी शहीद हुए, इसको लेकर के जो देश की नीति है, खासतौर से केंद्रीय सरकार की जो नीति है, उस पर क्या सोचते हैं आप?
इस पर तो नरेंद्र मोदी सिर्फ जो है से देखिए हमारे देश भारतीय सेना को 20 गो को जो है मरवा दिया गया है। ये सब जो है से राजनीतिक जो है बड़े पैमाने पर जो है से प्रधानमंत्री जी जो है से अपना जो है कर रहे हैं। हमारे भारतीय सेना को मरवा दिया, ये सब राजनीतिक है और कहीं कुछ नहीं है। सब गरीबों का जो है बरगलाने का जो है से काम किए हैं। बड़े बड़े माफिया सब जो है इस पर जो है आपका राजनीतिक का रोटी जो है सेकने का काम किया है।
चलिए, तो ये था इनका वक्तव्य। आप बताइए सर, क्या कहेंगे आप, जो ताज़ा स्थिति है चीन को लेकर के, जो हमारे देश की स्थिति बनी हुई है उस पर आप क्या कहेंगे? चीन को किस तरह से बात करना चाहिए था हमारे देश की सत्ता को और कैसे किया जा रहा है?
देखिए, जिस तरह से चीन हमारे देश के जो प्रधानमंत्री का बयान है, हमारे देश का जो रक्षा मंत्रालय का बयान है और हमारे देश का जो गृह मंत्रालय का बयान है, ये सब बयान आपस में बिल्कुल अलग अलग बयान है। एक तो हमारा रक्षा मंत्रालय और गृह मंत्रालय कह रहा है, विदेश मंत्रालय कह रहा है कि हमारे देश में चीन हमारे सीमा का अतिक्रमण कर रहा है, और हमारे प्रधानमंत्री कह रहे हैं हाँ कि चीन हमारे सीमा के अंदर न घुसा था न घुसा है। और अब आज के पेपर में हम पढ़ रहे हैं कि चीन अब वापस वो सेना को वापस जा रहा है, जब घुसा ही नहीं तो फिर वापस कैसे हो रहा है। तो आप बयान से देख लीजिए कि हमारे देश के प्रधानमंत्री पूरे देश के आवाम को कैसे बरगला रहा है, ये उनके बयान से ही स्पष्ट है।
क्या मानते हैं इसमें आप देश की सरकार को सक्सेस मानते हैं या फिर क्या?
नहीं, हमारे देश की सरकार बिल्कुल अनसक्सेस है, ये सक्सेस नहीं है। हमारे देश में जो है स्थिति है, न हमारे देश की सीमा सुरक्षित है, न सेना सुरक्षित है और न देश का आंतरिक पहलू सुरक्षित है। हमारा आर्थिक स्थिति भी तबाह है, सेना भी सुरक्षित नहीं है और सीमा भी सुरक्षित नहीं है, देश भी सुरक्षित नहीं है।
अच्छा, यूपी का जो मामला है विकास दुबे गैंगस्टर का, उसको लेकर के आप लोग क्या सोचते हैं?
देखिए, विकास दुबे गैंगस्टर जो अभी 8 पुलिस जवानों को मारा है, आप जान लीजिए कि ये जब जांच आगे बढ़ेगा, जांच को अगर सही तरीके से किया जाए तो निश्चित तौर पर विकास दुबे का तार भाजपा और संघ परिवार से जुड़ा होगा। क्योंकि अभी देश में जितना भी गैंगस्टर है, कहीं भी आप देख लीजिए, जो भी इस प्रकार की घटनाएं हुए हैं, जो सवर्ण मानसिकता के लोग हैं, जो फांसीवादी मानसिकता के लोग हैं, जो संघी मानसिकता के लोग हैं, वो इस प्रकार की घटनाएं करता है और घटना करने के बाद सरकार और वो सत्ता संरक्षण में खड़ा हो जा रहा है। निश्चित तौर पर आप देख लीजिए कि इतने बड़ा गैंगस्टर 8-8 पुलिस जवान को शहीद कर देता है, गोली मार देता है और आज तक इसके पकड़ में नहीं आता है। दिखावे के लिए आप उसका घर ढा रहे हैं कि हम इसका घर ढा रहे हैं, हम इस पर कार्रवाई कर रहे हैं, ये सब दिखावे की कार्रवाई है और उसका संबंध सीधा सीधी भाजपा के बड़े बड़े नेता से है। क्योंकि भाजपा की जो सत्ता है वह गैंगस्टर पर ही टिका हुआ है, झूठ की बुनियाद पर टिका हुआ है, और जो झूठ की बुनियाद पर टिकी हुई सत्ता है वो ऐसे ऐसे हैं गैंगस्टर को खड़ा करता है और समाज में विध्वंस फैलाता है।
चलिए, तो ये थी दरभंगा की जनता जिसको अभी आप सुन रहे थे। साफ साफ इनका कहना था, चाहे वो यूपी के विकास दुबे गैंगस्टर के मामले में हो कि किस तरह से इन लोगों का मानना है कि इस पे सिर्फ और सिर्फ सत्ता जो है वहाँ पे उसका संरक्षण प्राप्त है विकास दुबे को, तभी वो इस तरह की इतनी बड़ी घटना को अंजाम दे पाया। दूसरी जो अहम बात है कि प्रधानमंत्री द्वारा जो कहा गया था कि 5 किलो अनाज लॉकडाउन के पीरियड में देश के 80 करोड़ लोगों को, इसका गरीब लोगों को फ़ायदा होगा, उसको लेकर के भी इन लोगों ने अपनी राय रखी कि किस तरह से आम लोगों तक इसका फ़ायदा कितना पहुंच पाया है, ये इन लोगों का बताना था, जिसको जानकर ये लगता है कि सब लोगों तक ये फ़ायदा नहीं पहुंच पाया है। तो और किसी दिन हम किसी और जगह के लोगों से हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस दौरान ये लोग क्या सोच रहे हैं, विधानसभा चुनाव को लेकर के क्या सोच रहे हैं। तब तक के लिए हमें इजाज़त।